आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न दिया हुआ है हमें कि धातु की दो विशाल समतल प्लेट हैं जो एक दूसरे के समानांतर रखी हुई हैं, जहां प्लेटों के बीच की दूरी दो सेंटीमीटर हमें दे दी गई है। अब यदि एक इलेक्ट्रॉन को जो विरामावस्था में किसी एक प्लेट पर रखा हुआ है उसे एक प्लेट से दूसरी प्लेट तक पहुंचने में दो माइक्रो सेकंड का समय लगता है, तो प्लेटों के आंतरिक पृष्ठों पर आवेश का पृष्ठ घनत्व हमें इस स्थिति पर ज्ञात करना है। जैसा कि प्रश्न में दिया हुआ है, हम दो समानांतर प्लेट ले लेते हैं, विशाल समानांतर प्लेट जिनके बीच की दूरी यहाँ पर हमने, चलिए प्रश्न अनुसार जो दिया हुआ है हमें कितना दिया हुआ है, दो सेंटीमीटर, तो उसे हम स्मॉल डी से प्रदर्शित कर देते हैं। इसे हमने स्मॉल डी से प्रदर्शित कर रखा है। दो समानांतर प्लेटें, पहला प्लेट एक और दूसरा प्लेट दो के रूप में। अब देखिए, बोला जाता है कि एक इलेक्ट्रॉन है। अब दो समानांतर प्लेटें जब एक दूसरे के समांतर रखी गई हैं तो वहां पर विद्युतीय क्षेत्र होगा एक समान रूप से। उसकी दिशा तो हम नहीं परिभाषित कर सकते, परंतु यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि इस दिशा पर या इसके समांतर प्लेटों के बिल्कुल लंबवत विद्युत क्षेत्र यहाँ पर लगेगा। विद्युत क्षेत्र का परिमाण ई के रूप में, जिसे हम क्या बोलेंगे, ई बराबर एक समान विद्युतीय क्षेत्र, एक समान विद्युतीय क्षेत्र यह लगा हुआ है। अब यदि इस स्थिति इलेक्ट्रॉन जो पहले प्लेट के पास है, यहाँ पर हमने उसकी स्थिति की कल्पना कर ली, चूंकि चूंकि प्रश्न में कहा गया है कि इलेक्ट्रॉन को विरामावस्था से, विरामावस्था है अर्थात हम उसके वेग को, प्रारंभिक वेग को शून्य मानेंगे यहाँ पर। अब देखिए, एक समान विद्युतीय क्षेत्र में रखे हुए इलेक्ट्रॉन पर एक विद्युतीय क्रियाशील बल कार्य करे, जिसे हम बोलेंगे विद्युतीय बल। विद्युतीय बल किसके कारण? विद्युतीय क्षेत्र ई के कारण इस पर बल लगेगा के कारण। इलेक्ट्रॉन पर लगने वाला बल, इलेक्ट्रॉन पर बल का परिमाण क्या होगा, जिसे हमने एफ से प्रदर्शित कर रखा है। इसका परिमाण होगा इलेक्ट्रॉन के आवेश और विद्युतीय क्षेत्र के गुणनफल के बराबर, चूंकि यह हमें दिख गया। अब यहाँ तक हमने बल का परिमाण तो ज्ञात कर लिया। अब यदि इस स्थिति पर उस पर बल लगता है तो वहां से उसकी स्थिति हटेगी, वहां से वो गत्यावस्था में होते हुए दूसरी प्लेट तक यदि जाता है तो उसे समय कितना लगता है। समय हम वहां पर लिख लेते हैं। समय जो हमें दिया हुआ है उसका परिमाण है टी के रूप में दो माइक्रो सेकेंड। इसका मतलब दो गुणा दस की घात ऋण छः सेकंड उसको समय लगता है एक स्थान से दूसरे स्थान अर्थात पहली प्लेट से दूसरी प्लेट की ओर जाने के बीच, जहां उसकी दूरी यहाँ पर कितनी निर्धारित है, डी दूरी पर, अर्थात डी दूरी तय करने में उसे इतना समय लगता है, या तो हमने ज्ञात कर लिया। अब इस स्थिति पर यदि उस पर बल लग रहा है तो बल लग रहा है तो उस पर उस पर त्वरण उत्पन्न होगा। तब यहाँ पर त्वरण को हम क्या लिख सकते हैं, गति में त्वरण को, क्या होगा वहाँ पे इलेक्ट्रॉन पर? देखिए त्वरण, पहले तो हम जानते हैं न्यूटन के द्वितीय नियम से M F is equal to M गुणा ए होता है, जो त्वरण को बताएगा। यहाँ पर बल का परिमाण हमें पता है और इलेक्ट्रॉन के लिए उसका आवेश एम ई से प्रेषित कर देते हैं। तो यहाँ पर बल कितना लग रहा है? ई और कैपिटल ई आवेश और उसमें विद्युतीय क्षेत्र का गुणनफल, और यहाँ पर एम ई और यहाँ पर त्वरण है। तो त्वरण का परिमाण हम कैसे निकालें? त्वरण का परिमाण होगा E capital E upon M E के रूप में। यहाँ पर हमें त्वरण मालूम हुआ। इतना तो हमने ज्ञात कर लिया। अब हमें समय प्राप्त है और वह दूरी प्राप्त है। तो आगे हम देखते हैं गति के द्वितीय समीकरण से। देखिए, गति का द्वितीय समीकरण हमें क्या बताएगा? द्वितीय समीकरण यह होता है, देखिए इसका सूत्र S बराबर यू टी धन हाफ ए टी वर्ग। इस प्रकार चली गई दूरी, चली गई दूरी जिसे हम डी से प्रेषित कर रहे हैं, इस सूत्र के अनुसार इसके मानक समीकरण में हमने जो जो मान रखा है उनके मानों को रखते हैं। डी यहाँ पर चली गई दूरी है इलेक्ट्रॉन द्वारा एक प्लेट से दूसरी प्लेट तक। चूंकि विरामावस्था में थी, यू का मान शून्य रहने वाला है, तो यह पूरा टर्म शून्य होगा। अब इसके बाद बचा है एक अनुपात दो, जहां त्वरण हमने कितना निकाला उस इलेक्ट्रॉन के लिए, ई कैपिटल ई अनुपात एम ई, और यहाँ पर समय है, समय हमें कितना दिया हुआ है, चलिए इसे अभी टी वर्ग से प्रदर्शित करते हैं। तो सभी मानों को रखते हैं और यहाँ पर देखिए डी बराबर आप यहाँ पर आएगा ई कैपिटल ई टी वर्ग अनुपात दो एम ई, हमें इतना मालूम हुआ। अब यहाँ पर यदि विद्युतीय क्षेत्र निकालें तो ई को हमने इस तरफ ले लिया और बाकी पदों को वहाँ पर ले गए, दो एम ई डी अनुपात यहाँ पर मान होगा ई टी वर्ग। इतना तो हमें प्राप्त हो गया कि विद्युतीय क्षेत्र का परिमाण हम इस सूत्र से ज्ञात कर सकते हैं, यह तो हमें प्राप्त हो गया। इसे हम नाम दे देते हैं, चलिए समीकरण एक। अब देखिए, यदि समानांतर प्लेट है, यहाँ पर दो आवेशित समानांतर प्लेट हैं, तो उनके बीच प्लेटों पर आवेश के कारण जो पृष्ठ घनत्व होगा उसे हम किस प्रकार लिख पाएंगे, यहाँ पर हम उसे नीचे लिख लेते हैं। चलिए, तो दो समानांतर प्लेट उन उनके आवेशित होने के कारण पृष्ठ घनत्व को हम किस प्रकार लिखते हैं। देखिए, पृष्ठ घनत्व किससे प्रेषित किया जाता है, पृष्ठ घनत्व को हम इसे स्पष्ट करते हैं सिग्मा से। इनके बीच संबंध क्या होगा, देखिए विद्युतीय क्षेत्र के संबंध के रूप में इसका मान पृष्ठ घनत्व और एप्सिलॉन शून्य के अनुपात के बराबर होता है, इतना तो हम जानते हैं। इस प्रकार विद्युतीय क्षेत्र और पृष्ठ घनत्व के मध्य संबंध हमें समीकरण से प्राप्त हुआ, जिसे समीकरण दो हमने दिया। अब इस प्रकार दोनों समीकरण को हम देखते हैं, तुलना करते हैं समीकरण एक एवं समीकरण दो से। क्या होगा यहाँ पर ई और ई के मान को हम बराबर करते हैं, जहां पहले समी पहले दूसरे समीकरण से सिग्मा अनुपात एप्सिलॉन शून्य यहाँ पर हुआ और दूसरे समीकरण से दो एम ई डी अनुपात यहाँ पर ई टी का वर्ग हुआ, जहाँ टी हमें समय को बताता है। अब जो जो परिमाण हमें दिए हुए हैं, हमें पृष्ठ घनत्व का मान ज्ञात करना है। चूंकि पृष्ठ घनत्व हमारे लिए सिग्मा से प्रेषित होगा, दो एम ई डी एप्सिलॉन शून्य अनुपात ई टी वर्ग से इसका मान हमें मिलता है। यह बताता है पृष्ठ घनत्व को। अब जो जो मान हमें परिमाण पर दिए हुए हैं उनके मानों को हम रखते हैं। देखिए क्या क्या मान आएँगे यहाँ पर। सबसे पहले तो सिग्मा का मान यहाँ पर हम लिखते हैं तो दो है। यहाँ एम ई क्या है, इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान, वो कितना होता है, उसका मान होता है नौ दशमलव एक गुणा दस की घात ऋण इकतीस, यहाँ पर हम लिख देते हैं किलोग्राम के रूप में, चलिए के जी। अब यहाँ पे डी कितना है, दूरी कितनी दी हुई है हमें, दूरी दी हुई है दो सेंटीमीटर, उसे क्या लिखा जा सकता है, दो गुणा दस की घात ऋण दो मीटर के रूप में। और इसी तरह एप्सिलॉन शून्य का मान कितना होता है, इसे चलिए हम नीचे लिख लेते हैं, आठ दशमलव आठ पाँच गुणा दस की घात ऋण बारह कूलॉम वर्ग प्रति न्यूटन मीटर वर्ग के रूप में। यह पद हमें मिला ऊपर के रूप में। अब नीचे हम क्या लिखें, नीचे देखिए हम बना लेते हैं ई। ई क्या है, इलेक्ट्रॉन पर आवेश है, उसका परिमाण हम लिख लेते हैं एक दशमलव छः गुणा दस की घात ऋण उन्नीस कूलॉम के रूप में, इसे हमने सी लिख लिया। और टी जो हमें दिया हुआ है कितना है, दो माइक्रो सेकेंड, दो गुणा दस की घात ऋण छः सेकंड के रूप में। अब इसका हमें करना होगा वर्ग, क्योंकि टी का वर्ग यहाँ पर हुआ है। अब हल करते हैं तो देखिए इसका मान हमें किस प्रकार मिलेगा। सिग्मा यहाँ पर हम लिख लेते हैं दो गुणा, सबसे पहले तो नौ दशमलव एक गुणा दो गुणा आठ दशमलव आठ पाँच, यहाँ पर होगा दस की घात ऋण पैंतालीस, और नीचे हम लिखते हैं तो उसका मान होगा एक दशमलव छः गुणा दो गुणा दस की घात ऋण इकतीस। अब इसे हल करते हैं तो हमें पृष्ठीय घनत्व का मान कितना मिलेगा, अंतिम रूप से हल करने के पश्चात शून्य दशमलव पाँच शून्य तीन गुणा दस की घात ऋण बारह कूलॉम प्रति मीटर वर्ग। इस प्रकार हम, हमने ज्ञात किया कि पृष्ठ घनत्व का मान यहाँ पर शून्य दशमलव पाँच शून्य तीन गुणा दस की घात ऋण बारह कूलॉम प्रति मीटर वर्ग प्राप्त हुआ है। यह इस प्रश्न का उत्तर है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।